Shree Shivay Namastubhyam, हर हर महादेव। कैसे हैं दोस्तों? आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल सही स्वस्थ होंगे। तो आज आपके लिए बहुत ही खास उपाय लेके आई हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं स्क्रीन पे कि बरगद बरगद के पेड़ पे कौन से भगवान का वास होता है और क्या आपको इसकी जो पूजा पाठ होती है वो कितना आपको बेनिफिट करता है आपकी लाइफ में। अगर आप इसके उपाय करते हैं वो आपको क्या लाभ देते हैं, इसकी जड़ के क्या फ़ायदे होते हैं, इसको इस पेड़ पर दूध चढ़ाने से क्या लाभ होता है, जल चढ़ाने से क्या लाभ होता है, इस पे कौन से भगवान की का वास रहता है, माँ लक्ष्मी आपसे क्या पसंद हो सकती हैं इस बरगद की जड़ को मतलब पूजा करने से या बरगद पे जल चढ़ाने से। तो आज ऐसे ही कुछ खास उपाय बताऊंगी। अगर आपके घर में भी आर्थिक समस्या से आप गुजर रहे हैं, धन लक्ष्मी आपके घर में रुकती नहीं है, आपके पर्स में आपका पैसा रुकता नहीं है, या आपकी सैलरी आती है, मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं, एकदम पैसा आता है, एकदम ही छूमंतर हो जाता है, आते ही ऐसा पैसा लग जाता है कहीं ना कहीं बीमारियों में, बच्चों में, लेकिन उसमें पूरा भी नहीं पर पड़ता और साथ ही साथ आपका पैसा घट जाता है और कभी भी आपके घर में बरकत नहीं हो पाती। आप अपने मन की इच्छा अनुसार कोई भी सामान नहीं ले पाते, इच्छा को मारते ही रहते हैं, कोई भी इसमें बरकत नहीं होती। तो इसमें बरकत, अगर धन लक्ष्मी में आपने बरकत करनी है, वास्तु दोष अपने घर का कम करना है, आपने तरक्की करनी है लाइफ में, भविष्य में अगर अपने बिजनेस को बढ़ाना है तो इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट हैं और बहुत ज़्यादा इसकी जड़ के भी फ़ायदे हैं और इसकी पूजा पाठ करने के भी फ़ायदे हैं। लेकिन ये ऐसे में क्या आपको पूजा करनी है, क्या मंत्र करना है, क्या आपको इसकी जड़ को करना ऐसा है कि खास उपाय जिससे कि आपके घर में माता लक्ष्मी का वास हो जाए और आप जो चाहते हैं उस शिखर तक पहुंच सके, आपकी मन की इच्छा पूरी हो सके, आपके बच्चे भी खुश रहें, आपके भी मंगल कार्य बनते रहें, आप भी अपने बिजनेस में फ़ायदा उठा पाएँ और आप भी अपनी बातों से किसी को आकर्षित कर पाएँ। तो आज ऐसे ही कुछ खास उपाय लेके आई। उससे पहले कहना चाहती हूँ, जो भी मेरे चैनल पे पहली बार आते हैं वो दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना कि आने वाले कुछ भी खास उपाय जो मैं कुंडली को लेके बताती रहती हूँ या आपको स्टोन के बारे में समझाती हूँ, बताती हूँ, या आपको धन लक्ष्मी की कमी जो हो रही है घर में उसके बारे में बताती हूँ, तो ये आप सबसे पहले खास उपाय देख सकें वीडियो को और सबसे पहले वीडियो को वॉच करके और आप अपने दोस्तों में शेयर कर सकें। तो अपनी ज़िंदगी और जीवन में बदलाव लाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अगर अब तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक भी कर देना। तो आज का कुछ खास उपाय ऐसा होगा, अगर आपके घर में भी धन लक्ष्मी की परेशानी चल रही है तब आपने बरगद के फ़ायदे क्या करो, बरगद से कैसे लाभ उठाएंगे, या इसकी अगर आपके घर में या आपके मंदिर में, अगर कहीं पास में मंदिर है वहाँ बरगद होता है, अक्सर देखा जाता है कि मंदिरों में बरगद ज़रूर होता है, पीपल ज़रूर होता है, या आपके घर के पास भी कोई उग गया है आपके गार्डन में, तब भी आपने इसको क्या करना है, कभी भी इस पेड़ को उखाड़ के फेंकना नहीं है, क्योंकि इस पे ऐसे ऐसे देवी देवताओं का वास होता है जिससे कि आपके घर का वास्तु दोष भी दूर होता है और इन देवी देवताओं की कृपा आपके ऊपर बनी रहती है और आपके घर का वास्तु दोष भी दूर होता है और साथ में आपके घर में धन की भी प्राप्ति होती है। जैसे कि हीरे से भी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आपको ये लाभ देगा और आपको फ़ायदा करेगा। बरगद की जड़ में कई औषधि भी गुण होते हैं जो कि इसे औषधि में भी यूज़ किया जाता है। जैसे मधुमेह किसी को अगर होता है तो वो भी दूर होता है। अगर किसी को बीपी की प्रॉब्लम होती है या गठिया की होती है या त्वचा रोग भी होता है तो इन बीमारियों में भी लाभ करता है अगर इसका सेवन हम इसकी जड़ या पत्ते का करते हैं तो। और इस बरगद के पेड़ की जड़ में ब्रह्मा और तने में भगवान विष्णु और टहनियों में भगवान शिव का वास होता है। बरगद के पेड़ की पूजा करने से तीनों देवताओं की कृपा प्राप्त होती है। पूजा के साथ साथ यदि बरगद की, बरगद से जुड़े कुछ खास उपाय भी कर लिए जाएं तो बहुत ही अच्छा व्यक्ति के जीवन में सुख, समृद्धि और धन की भी प्राप्ति होती है। तो आपने सुना कि क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, तो ये खास उपाय ध्यान से सुने और इसको ध्यान से करें। इसकी जड़ धारण करने से न केवल मानसिक शांति और विचारों की शुद्धता प्राप्त होती है, बल्कि दिमाग के केंद्रित भी होता है। अगर कोई बीमारी भी होती है तो इसकी जड़ को पहनने से, अगर जैसे कि कहा जाता है कि नज़र दोष किसी के ऊपर होता है या किसी को नज़र लग जाती है या किया कराया जल्दी फ़र्क पड़ता है या शरीर पे कोई बाधा है या भूत प्रेत का वास है, इसकी अगर जड़ को मंत्रित करके पहना दिया जाए ऐसे व्यक्ति को तो उसकी बाधा भी दूर हो जाती है। तो क्योंकि बरगद के पेड़ पे तीनों देवी देवताओं का वास रहता है, साथ ही साथ इसकी जड़ में भी बहुत ज़्यादा लाभ होता है और मिट्टी भी इसकी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अगर आपके घर में बरगद के पेड़ अगर उग गया तो उससे वास्तु दोष भी दूर होगा और साथ ही साथ समझ जाइए कि माता लक्ष्मी आपसे पसंद हो गई हैं और तभी आपके घर में ये बरगद का पौधा उग गया है। अगर कहीं उग जाए तो इसे बिल्कुल भी जड़ से ना, बिल्कुल भी उखाड़ के ना फेंके, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा, माता लक्ष्मी भी आपसे पसंद होंगी। मानता है कि पुराने टाइम पे मानता है कि मान्यताएँ होती हैं कि वट वृक्ष की जड़ से कर्जा मुक्ति भी होता है। देवताओं में ब्रह्मा का वास होता है। वट वृक्ष में माना गया है कि इसीलिए इसे ब्रह्मा की कृपा भी प्राप्त होती है। इसकी जड़ धारण करने से न केवल मानसिक शांति और विचारों की शुद्धता होती है और इससे कर्जा भी दूर होता है और आपके घर में धन लक्ष्मी का भी वास रहता है। अगर आपके ऊपर कोई भी कर्जा बहुत ज़्यादा हो गया है तो उस व्यक्ति का नाम लेके इसमें इस पेड़ पर जाके आप जल चढ़ाते हैं तो वो व्यक्ति धीरे धीरे करके आपका कर्जा भी ऐसा उतर जाएगा कि आपको एकदम परेशान नहीं करेगा। शास्त्रों के अनुसार बरगद के पेड़ में त्रिदेव का वास माना जाता है। ब्रह्मा, विष्णु और महेश का आशीर्वाद पाने के लिए बरगद के पेड़ की रोजाना जल चढ़ाया जाता है, दूध चढ़ाया जाता है और यहाँ पर पूजा पाठ भी स्त्रियाँ करती हैं और पुरुष भी करती हैं। और संध्या काल पे अगर आप यहाँ पे एक देसी घी का दीपक जला दें तो समझ जाइए कि आपके घर में माता लक्ष्मी का वास होने लगेगा, क्योंकि आपके साथ ही साथ माता लक्ष्मी आपके पास घर में आने लगेंगी। इससे सभी परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। दीपक अगर आप जलाते हैं और माता लक्ष्मी का आपके घर पे और आपके ऊपर कृपा बनी रहती है। जो भी आपके कार्य बन नहीं रही होते, अड़चन आ रही होती है, एकदम आपके कार्य बनने लगेंगे, आपकी नौकरी में तरक्की होगी, आपका व्यापार दिन दुगनी रात चौगुनी होने लगती है। अगर किसी को फोड़े, फुंसी, मुहासे, दाद, खुजली, घाव व जलन, त्वचा की कोई भी संबंधित समस्याओं से अगर बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो बरगद के दूध में एंटी बैक्टीरियल और एंटी फोरिमिटियल और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं, जो कि स्किन एलर्जी के लक्षणों जैसे कि खुजली, सूजन और लालिमा, जलन आदि को भी दूर ये करता है। उसमें भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है इसका दूध। अगर जैसे कि आप इसकी छाल को उखाड़ेंगे, मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाया, छाल को जैसे कि हटाते हैं वैसे इसमें से दूध निकलना शुरू कर देता है, या पत्ता तोड़ते हैं या टहनी तोड़ते हैं, ये स्क्रीन पे दिखा रहे हैं। अगर इस पेड़ पे ज़रा सा भी कट करते हैं तो ही दूध आता है। थोड़ा सा दूध लिया, अगर जहाँ पे आपको त्वचा में प्रॉब्लम हो रही, सूजन, जलन या आपको फंगल हो रहा है, आप वहाँ पर लगा सकते हैं, उससे बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। बरगद के पत्ते की कलियाँ पुराने दस्त और पेचिस, अगर पेट में कोई भी तकलीफ़ है, पेट की कोई भी तकलीफ़ होती है, जैसे कि दस्त लग जाते हैं या पुराने टाइम पे पेचिस पड़ रहा है, उसका कोई इलाज आपको ना मिले, तब भी इसका दूध ज़रा सा मतलब लेने से, इसको चखने से ही पेचिस और आपके पुराने दस्त की जो बीमारियाँ हैं वो एकदम दूर हो जाती है। पानी में इसे थोड़ा सा भिगो के और आप इसका सेवन कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा इसका मतलब घर बैठे बिठाए एकदम इसका अच्छा उपाय है और आप इस इलाज को कर सकते हैं। धार्मिक मान्यताएँ के अनुसार बरगद के पेड़ में जगत के पालनहार विष्णु और भगवान शिव, भगवान ब्रह्मा का वास होता है, इसीलिए इस पेड़ की पूजा अर्चना भी की जाती है। तो मैंने आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने की कोशिश करी कि इसको पूजा करने से आपको क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, इस पेड़ की जड़ को पहनने से क्या फ़ायदा होता है, मिट्टी को पहनने से क्या फ़ायदा होता है। अगर किसी के घर में धन की कमी है या पर्स में पैसा नहीं टिकता तो इसकी छाल ले आए थोड़ी सी और उसको अभिमंत्रित कर लें, करके उसके बाद अपना थोड़ा सा पर्स में रखें या धन वाली जगह पर इसकी छाल को रखने से आपका धन बहुत ज़्यादा आना शुरू हो जाएगा, बरकत बहुत ज़्यादा धन लक्ष्मी की होने लगती है। तो मैंने बहुत ज़्यादा कोशिश करी आपको इसके बारे में बताने की और समझाने की। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे ऐसे ही कुछ खास उपाय के साथ फिर आती हूँ मैं। तब तक के लिए Shree Shivay Namastubhyam, हर हर महादेव। और अगर आपको कुंडली दिखाने और हस्तरेखा दिखाने हो तो आप स्क्रीन पे नंबर दिए हुए पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में भी क्वेश्चन कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी राशि स्टोन या रतन के बारे में भी अगर आपको जानना है या अपनी कुंडली को सर्च करवाना है या हस्तरेखा दिखानी है तो आगे मिलती हूँ। तब तक के लिए Shree Shivay Namastubhyam, हर हर महादेव, जय जय माँ लक्ष्मी।